Hi friends, welcome back to my channel. तो आज मैं ये दो meter मैंने कपड़ा ले लिया है, इसमें मैं perfect फिटिंग की pant cutting व stitching दोनों बताऊंगी फ्रेंड्स। तो इसको हम सबसे पहले ओपन कर लेंगे और अरज में इसे हमें दो परत में मोड़ लेना है। इस तरीके से अच्छे से हमें बराबर कर लेना है, अच्छे से इसे बिछा लेना है। अब हम क्या करेंगे, स्केल की मदद से हमें कपड़े को सीधा कर देना है। तो इस तरह सीधा हम निशान लगाएंगे स्केल की मदद से और इस कपड़े को कट कर देंगे ताकि जो भी तिरछा कपड़ा है वो सब निकाल देंगे। अब यहाँ पर हम रबड़ के लिए दो इंच पर एक निशान लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, रबड़ डालने के लिए, नेफा बनाने के लिए दो इंच पर हम निशान लगाएंगे। अब इस निशान को भी स्केल की मदद से हमें सीधा कर देना है इस तरीके से। अब फ्रेंड्स हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें अपने कमर की गोलाई ले लेनी है और जितनी गोलाई हो उसका चौथाई हिस्सा करना है और उसमें दो से ढाई इंच लूजिंग के लिए ऐड कर देना है फ्रेंड्स। तो हमारी कमर यहाँ पर चालीस इंच है कमर का साइज़, उसमें से दस, दस प्लस दो इंच बारह हो गया। तो हम यहाँ बारह इंच पे निशान लगाते हैं और इसको भी हमें आसन को भी बारह रखना है। इस निशान को भी हमें बारह इंच पर ही लगाना है। तो इस तरीके से हमें बारह इंच का एक बॉक्स बना लेना है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरीके से हमें लाइन को सीधा कर देना है। ये देखिए एक बॉक्स बन के रेडी हो गया है फ्रेंड्स। तो अब यहाँ पर तीन इंच पर हम मार्क करेंगे, ये क्रॉच एरिया का निशान है और यहाँ पर हम एरो बनाएंगे एक इंच का लगभग और फिर हम इस निशान को इस तरीके से गुलाई दे देंगे। तो ये हमारा क्रॉच एरिया हो जाएगा। अब इसकी हम लेंथ नापते हैं तो ये है टोटल पंद्रह इंच और ये तैयार होने पे चौदह रह जाएगी फ्रेंड्स। तो अब हम फ्रेंड्स ये पैंट की लेंथ का निशान लगाते हैं। तो इस तरीके से हमें पैंतीस इंच पैंट बनानी है। तो पैंतीस इंच पर एक निशान लगा के पटरी की मदद से हमें सीधा कर देना है इस निशान को। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको सीधा कर दिया है और यहाँ पर मोहरी का निशान लगाएंगे फ्रेंड्स। तो हम यहाँ इंची टेप से नाप लेंगे। तो यहाँ पर हमने बारह इंच यहाँ पर है, तो यहाँ पर भी हमें बारह इंच रखना है। अब बारह इंच का आधा छः इंच होता है, तो छः इंच पर एक निशान लगाना है हमें सेंटर पे। फिर हम मोहरी छः इंच रखेंगे, इसलिए हम आधी इंच लूजिंग के लिए ले लेंगे। तो साढ़े इस निशान से इधर साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे इस तरीके से। और ये जो सेंटर का निशान है इधर से भी हम उधर साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे। तो इस तरह सेवन इंच मोहरी हो जाएगी फ्रेंड्स। इस निशान को इस निशान से ज्वाइन कर देंगे। तो ये देखिए स्केल की मदद से हमें इस निशान को इस निशान से ज्वाइन कर देना है। इस तरीके से स्केल रख के हमें पैंट का शेप दे देना है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये हमने पैंट का शेप दे दिया है। अब इस स्केल की मदद से इसमें हल्का कम गोलाई है, इसकी सहायता से हमें इधर भी निशान लगा देना है फ्रेंड्स। और यहाँ पर नोक नहीं रखनी है, गोलाई हल्की सी रखनी है, क्योंकि नोक रखेंगे तो वो सिलते नहीं बनेगा अच्छे से। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें आधी इंच मोहरी के लिए बढ़ाना है, क्योंकि हम कंगूरे वाली मोहरी बनाएंगे, इसलिए हम इसको perfect ही काट रहे हैं। एक्स्ट्रा मोहरी में लूजिंग ज़्यादा नहीं लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए आधी इंच हमने ले लिया है, ये देखिए। अब इसकी हम cutting करते हैं फ्रेंड्स। तो ये ड्राफ्टिंग पूरी हो गई है, तो इसकी हम cutting कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी हम cutting कर ले रहे हैं। अब इधर भी, इधर वाले हिस्से को ये बंद है, इसलिए इसे भी हमें ओपन कर देना है। तो ये देखिए, ये फ्रंट का पार्ट हमारा cutting हो चुकी है हमारे फ्रंट के पार्ट की। अब बैक पार्ट कट करेंगे तो इस तरीके से जो cutting का कपड़ा है उसको हमें बिछा लेना है और इस तरीके से अपना फ्रंट वाला जो पल्ला है उसको हमें इस तरीके से रख देना है, इसके ऊपर बराबर अच्छे से रख देना है। ये देखिए, थोड़ा सा हमें कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है। तो ये देखिए यहाँ तक आई है ये cutting और इधर दो दो इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है, इसी हिसाब से कपड़ा रखना है। तो दो दो इंच बैक वाले पार्ट में हमें एक्स्ट्रा ले लेना है। इस तरह हम इंची टेप रख रख के हमें निशान लगा लेना है पूरी पैंट में ऊपर तक। तो ये देखिए, ये निशान भी हमने लगा लिया है फ्रेंड्स। अब यहाँ पर भी हमें समझना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए, ये क्रॉच एरिया का जो है निशान है। तो ये बैक का जो पार्ट रहता है उसमें हम दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, क्योंकि बैक का पार्ट हैवी रहता है, इसलिए हमें पीछे थोड़ा सा ज़्यादा रखना चाहिए। और इस तरह स्केल रख के हमें तिरछा निशान लगा देना है। ये देखिए, यहाँ पर हमें दो इंच एक्स्ट्रा रखना है और इधर की तरफ हमें बराबर ही रखना है। तो फ्रेंड्स, इससे हमारे जो है पैंट में किसी तरीके का खिंचाव नहीं आता और इस तरफ हमें बराबर ही कपड़ा रखना है, तो इस तरह बराबर ही निशान लगा लेंगे। अब इसकी भी हम cutting कर लेते हैं। ये देखिए, तो हमारे ये दोनों पार्ट की cutting हो चुकी है। इसमें हमें रुमाली नहीं लगाना है फ्रेंड्स। तो अब इसकी हम stitching करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने छोटे वाले दोनों पल्ले यानी फ्रंट के दोनों दोनों पार्ट और बैक के दोनों पार्ट को अलग कर लिया है और ये क्रॉच एरिया दोनों का हमें सिल लेना है सबसे पहले। ये देखिए, इस तरीके से क्रॉच एरिया सिल लेना है। तो ये देखिए, हमने क्रॉच एरिया सिल लिया है। ये बैक वाला पार्ट है, इसको हम इस तरीके से बिछा लेंगे और इसके ऊपर फ्रंट वाला पार्ट हम रख देंगे इस तरीके से उल्टा, दोनों सीधा दोनों का सीधा अंदर की तरफ़ रहेगा और उल्टा उल्टा बाहर की तरफ़। अब इस तरीके से हम बराबर करेंगे और ये वाली सिलाई चला देंगे। ये तरीका फ्रेंड्स बहुत ही आसान है। इस तरीके से हमें अपनी पैंट की stitching करनी चाहिए। और ये देखिए, इसको भी हमें बराबर कर लेना है अच्छे से दोनों पार्ट को और ये सिलाई चला देनी है साइड की। तो इस तरीके से ये देखिए मैंने सिलाई चला दी है और डबल सिलाई ऊपर से भी कर दी है, सीधी तरफ़ से भी हमने पैंट में जिस तरह होती है उसी तरह हमने कर दिया है। तो ये देख सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने पैंट को सीधा कर दिया है। अब यहाँ पर हमें रबड़ डालनी है फ्रेंड्स। तो ये देख डालने का तरीका फ्रेंड्स होता है कि अपनी कमर की गुलाई हमें ले लेनी है इंची टेप से और जितनी गुलाई आए उसमें से पाँच इंच हमें माइनस कर देना है फ्रेंड्स।
रबड़।
तो ये देखिए मैंने अपनी कमर के हिसाब से रबड़ इलास्टिक को ले लिया है। अब इसे हम इस तरीके से गुलाई में सिल देंगे, इस तरीके से पक्का कर लेंगे फ्रेंड्स सिल के। यहाँ पर मजबूती से सिल लेना है, ज्वाइन कर लेना है इसे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने इसे सिल दिया है। अब सिलने के बाद हम इस तरीके से रखेंगे रबड़ को, ये देखिए इस तरीके से, और इस जो है कपड़े को इसके ऊपर हमें इस तरीके से रखना है। और इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करते हुए रबड़ को दूर रखते हुए हमें नेफे पे, केवल नेफे पे सिलाई करनी है, रबड़ के ऊपर ना होने पाए। तो ये देखिए इस तरीके से हम सिल देंगे इसको। वीडियो में आप देख पा रहे होंगे। तो ये देखिए रबड़ को हमें थोड़ा दूर रखना है और इस तरीके से नेफे के ऊपर सिर्फ कपड़े के ऊपर सिलाई कर देनी है। पूरा नेफा हमें इसी तरह रबड़ को सुधारते हुए बना लेना है। तो फ्रेंड्स ये तरीका आपको रबड़ डालने का कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आगे आप जो कुछ भी सीखना चाहते हैं तो कमेंट में लिख के हमको बता दें ताकि हमें वीडियो बनाने में आसानी हो। तो इस तरीके से हम गोलाई में रबड़ को डाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने गोलाई में रबड़ को डाल दिया है। अब इसके सेंटर में भी हमें एक सिलाई चला देनी है। तो ये देखिए मैंने सेंटर में भी सिलाई चला दी है। अब हम जो है इसकी मोहरी बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मोहरी हमने बना ली है, रबड़ भी डाल दी है फ्रेंड्स। ये देखिए मोहरी में हमने कंगूरे बना लिए हैं फ्रेंड्स। तो अगर आप ये कंगूरे डिज़ाइन देखना चाहते हैं तो लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी, वहां से आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसको पैंट को उल्टा कर लिया है और मैं फाइल फाइनल जो है stitching करने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमें मोहरी को बराबर करते हुए इस तरीके से जो है मेन सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए यहाँ तक हमें इसकी फिट फिटिंग के हिसाब से सिलाई कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये सिलाई भी हमने कर ली है। अब इसे हम सीधा करके दिखाते हैं फ्रेंड्स।
तो ये देखिए इसकी फुल stitching हो गई है फ्रेंड्स। तो ये देखिए इसका लुक कुछ ऐसा आया है फ्रेंड्स। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो ये देखिए क्रॉच एरिया पीछे का थोड़ा बड़ा बनाया है हमने, इससे पैंट में कोई भी खिंचाव नहीं होता। वीडियो आपको ज़रा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपका लाइक he हमारे लिए एक गिफ्ट होता है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इसी तरीके की वीडियो लाती रहती हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो डिज़ाइन मैंने बनाई हुई है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं एक ऐसी ही वीडियो के साथ। Thanks for watching.